अगर आपके Indian Overseas Bank अकाउंट से किसी भी तरह से पैसे कट रहे हैं या किसी प्रकार से कट गए हैं, तो क्या करें क्योंकि समय पर ध्यान न देने पर यह आपके लिए एक बहुत बड़ी समस्या हो सकती है, और आपका नुकसान हो सकता है, जानकारी के लिए बता दे हम आपको बैंक की कुछ गलतियों या कुछ तकनीक समस्याओं से भी आपके अकाउंट से कभी भी और कितने भी पैसे कट सकते हैं, इसके अलावा बढ़ रहे स्केम्स और फ्रॉड के साथ थोड़ा थोड़ा करके पूरा का पूरा Indian Overseas Bank खाता ही खाली होने की संभावना हो सकती है, आज के समय में हम सभी का एक, बैंक अकाउंट होता है और हमारा जो भी पैसा होता है, हम उसे अपने बैंक में जमा कर देते हैं, कभी कभी क्या होता है, जो भी हमारे बैंक खाते में पैसे होते हैं, उसमें से धीरे धीरे पैसे कटते रहते हैं, जिससे हमारे Indian Overseas Bank अकाउं कटे और अब क्या करें? या फिर आप कोई भी ऑनलाइन लेंदेन करते और आपके पैसे कट जाते हैं और लेंदेन नहीं हो पाता है, आपके अकाउंट से किसी भी तरीके से पैसे कट रहे हैं या कट गए हैं, तो आप इस वीडियो या साल में पैसे कट रहे हैं, तो हो सकता है आपके अकाउंट में कोई सर्विस EMI SIP एक्टिवेट हो कभी कभी बार ऐसा भी होता है कि हमारे अकाउंट से 500, 1000 या उससे ज्यादा पैसे कट जाते हैं ऐसे में हो सकता है आपके साथ कोई फ्राड हुआ हो और कभी कभी बैंक की कुछ तक्निकी दिक्कतों की वजह से भी आपके अकाउंट से पैसे कट सकते हैं किसी भी तरह से आपके पैसे कट गए हैं तो आपको Indian Overseas Bank के इस नंबर 1800425 4445 से बात करना है और उन्हें बताना है कि हमने कोई भी लेन देन नहीं किया है और हमारे अकाउंट से पैसे कट गए वह चेक करके आपको बता देंगे कि आपके पैसे क्यों कटे हैं आप उनसे पूरी जानकारी ले समाधा ना हो तो आपको दो से तीन दिन के अंदर बैंक विजिट करने की आबसेकता है विडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कर ले